नमस्कार दोस्तों, सिविल सॉल्यूशन में आप सभी का स्वागत है और आज का हमारा टॉपिक है डीबीएम के बारे में। तो आज जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि डीबीएम क्या है और इसमें हाईवे में डीबीएम का क्या रोल है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि डीबीएम होता क्या है। तो डीबीएम यानी डेंस बिटुमिनस मैकेडम, जो कि एक बाइंडर है। बाइंडर का मतलब जो मटेरियल को एक दूसरे से पकड़ के रखता है, उसे बाइंड करके रखता है, उसे हम बाइंडर कहते हैं। तो डीबीएम एक बाइंडर है जो कि मटेरियल को क्लोजली टाइटली पकड़ के रखता है और इसका हाईवे में इसीलिए प्रयोग किया जाता है क्योंकि जो भी हमारे कॉमर्शियल और हेवी व्हीकल्स हैं उन्हें चलने में आसानी होगी और जो हमारा रोड है वो भी जल्दी डैमेज नहीं होगा। और आगे बात करते हैं इसके मटेरियल के बारे में, तो इसमें एग्रीगेट यूज़ किया जाता है जो कि 37.5 mm उसका साइज़ रहता है। और जो डीबीएम का मिनिमम थिकनेस है वो 50 mm रहता है और मैक्सिमम 100 mm। और ये thickness project to project vary करता है, जैसा कि आप जिस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं उस पे कितना उसका थिकनेस मिनिमम उस गवर्नमेंट के नॉर्म्स के हिसाब से रखा जाता है। तो वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह डीबीएम का वर्क हमारा प्रोग्रेस में है।